Hello friends, most welcome to English Advantage online classes. Friends, इस वीडियो में मैं आपको double fillers एक्सप्लेन करूंगा uh, जो आपके आगामी सभी bankingexams के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे, लाइक IBPS PO, clerk और RRB जैसे एग्जाम्स के लिए। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखें, ध्यान से देखें। इसमें मैं tricks बताऊंगा कि किस तरीके से आप double fillers को विद इन सेकेंड्स आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं एक वेबसाइट आपको सजेस्ट करूँगा, यदि आपको फ्री कंटेंट चाहिए, अच्छा क्वालिटी कंटेंट चाहिए, तो ये वेबसाइट है W W W dot let's study together dot C O. यहाँ पर जाके इसको आप विजिट कर सकते हैं और यहाँ से आप फ्री कंटेंट, पीडीएफ, ये सारी चीज़ें आप ले सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, ये double fillers हैं और लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित हैं। IBPS PO में इस तरह के फिलर्स आते हैं और ये क्वेश्चंस मैंने जो लिए हैं ये sbi po के क्वेश्चंस हैं जो मैंने इसमें लिए हैं और मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। देखिए इनको किस तरीके से आपको सॉल्व करना है। इसमें ग्रामेटिकल तो आपको देखना ही है, जो वर्ड यहाँ पर होता है, जो फिलर के बगल में जो वर्ड होता है उसके बगल वाला प्रपोजिशन आपको देखना है और ये देखना है कि उस पर्टिकुलर वर्ड के साथ वो वर्ड जा सकता है कि नहीं, वो वो वर्ड सूटेबली फिट हो सकता है कि नहीं। ठीक है, जैसे यहाँ पर अब मैं पढ़ता हूँ इस सेंटेंस को, the governor successor will find the economy in a much better space than what it was when he himself took. अब आपको ये देखना है इसमें कि टुक के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है। ठीक है, इसमें जो सेकंड ऑप्शन है वो है टुक, और टुक के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है? टुक के साथ इसमें दो वर्ड बहुत अच्छे तरीके से, सूटेबल तरीके से जा सकते हैं, ओवर और चार्ज। ठीक है, लेकिन फर्स्ट ऑप्शन में मच बेटर के साथ टर्मोइल नहीं जाएगा। यहां पर हम कंडीशन की बात कर रहे हैं, तो इसलिए जो फर्स्ट ऑप्शन है उसमें शेप वर्ड जा सकता है, शेप वर्ड फिट हो सकता है। ठीक है, तो इसलिए यदि आप सी ऑप्शन चूज करें तो आपका सही आंसर होगा। जैसे यदि आप इसको पढ़ें, the governor successor will find the economy in a much better shape. ठीक है, तो शेप यहां पर सही है, than what it was when he himself took charge. तो टुक चार्ज का मतलब है चार्ज लेना, ऑफिस में अपना अपॉइंटमेंट लेना, और मच बेटर शेप भी इसमें सही है। तो इस तरीके से आपको वर्ड को देखना है। जैसे मैंने देखा कि टुक के साथ कौन कौन से वर्ड आ सकते हैं, और टुक के साथ मैंने देखा कि टुक ओवर आ सकता है और टुक चार्ज आ सकता है। Took reins actually official sense में यूज नहीं होता। ठीक है, ऑफिशियल सेंस में जब कोई व्यक्ति पदभार ग्रहण करता है तो उसके लिए हम टेक ओवर बोलते हैं और टेक चार्ज बोलते हैं, जिसमें से इन दोनों में से टेक चार्ज ज़्यादा ऑफिशियल वर्ड है, ज़्यादा प्रॉपर वर्ड है। ठीक है, तो इसीलिए मैंने टेक चार्ज लिया और शेप जो है बिल्कुल सही वहां पर आ रहा है, मच बेटर कंडीशन या मच बेटर शेप। ठीक है, और फर्स्ट ऑप्शन में बाकी सारे ऑप्शन आप करेंगे, देखिए यहां पर कंडीशन आ सकता है लेकिन सेकंड में होल्डिंग नहीं आ सकता। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन में टर्मोइल नहीं आ सकता, ओवर आ सकता है लेकिन टर्मोइल नहीं आ सकता। थर्ड में ये दोनों आ सकते हैं। ठीक है, और फर्स्ट ऑप्शन में देखिए करेक्टर नहीं आ सकता, करेक्टर और रेन दोनों ही नहीं आ सकते। टुक रेन्स, रेन्स हो सकता है लेकिन रेन्स हम किंगडम के सेंस में यूज करते हैं और करेक्टर तो यहाँ बिल्कुल नहीं आ सकता।
Position word totally out of context रहेगा। पोजीशन अलग सेंस में हम यूज करते हैं, पोजीशन व्यक्ति के साथ यूज होता है और ड्यूटी भी नहीं आ सकता। टेक ड्यूटी हम नहीं बोलते, टेक चार्ज हम बोलते हैं। तो इसलिए यहां पर ये वाला ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही रहेगा। तो इस तरीके से आपको डबल फिलर्स को सॉल्व करना है Banking एग्जाम में, ठीक है। तो अब मैं बताता हूं आपको सेकंड, देखिए ये है second, litigation and hurdles in a potential sale to a Chinese partner have. अब देखिए कॉमन सेंस बोलता है कि हैव के साथ आपको फर्स्ट फॉर्म यहां पर चाहिए, ठीक है, और यहां पर आपको यहां पर टू के बाद फर्स्ट फॉर्म चाहिए, मतलब हैव के बाद थर्ड फॉर्म चाहिए, और यहां पर टू लगा है तो टू के बाद यहां पर आपको फर्स्ट फॉर्म चाहिए। तो फर्स्ट फॉर्म देखिए किस किस में है, फर्स्ट फॉर्म देखिए इसमें, ठीक है, चेंजिंग इसमें कट जाएगा क्योंकि चेंजिंग फर्स्ट फॉर्म नहीं है, ठीक है। अब आप थर्ड फॉर्म देखिए, थर्ड फॉर्म किस में है, थर्ड फॉर्म इसमें नहीं है तो ये कट जाएगा आपका। इस तरीके से आपको एलिमिनेट करना है। थर्ड फॉर्म इसमें नहीं है तो ये कट जाएगा। अब यहां पर आपका इन जो ऑप्शंस बचे हैं इनमें से आपका हैव के साथ कौन सा वर्ड आ सकता है जिससे कि मीनिंगफुली ये सेंटेंस करेक्ट हो जाए। तो यहां पर हम बोलने की कोशिश कर रहे हैं, देखिए आपको सेंटेंस भी अच्छे तरीके से समझ में आना चाहिए ताकि आप उसका सही सेंस निकाल सकें। जब आप सही सेंस निकाल पाएंगे तभी आप उसके दोनों जो ऑप्शंस हैं उनको चूज कर पाएंगे। जैसे लिटिगेशन एंड हर्डल्स का मतलब है कि जब हम किसी चीज़ को सेल करते हैं, चाइनीज पार्टनर की बात हो रही है, तो कंपनी यहाँ पर बात कर रही है कि अपना एक हिस्सा वो चाइनीज पार्टनर को बेचने की सोच रही है और उसमें बहुत सारा लिटिगेशन आ रहा है, बहुत सारे हर्डल्स आ रहे हैं। लिटिगेशन मतलब कानूनी जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं वो उसमें आ रही हैं और हर्डल्स आ रही हैं। तो इस वजह से partner have force the company to defer the closing of one of its plants. तो जब कंपनी अपना एक प्लांट बेचने की कोशिश कर रही है तो उसको उसने क्या कर दिया, डिफर कर दिया। डिफर का क्या मतलब होता है, पोस्टपोन कर दिया है। पोस्टपोन क्यों कर दिया है? पोस्टपोन इसलिए कर दिया है क्योंकि उसमें लिटिगेशंस की प्रॉब्लम है और हर्डल्स की प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको लॉजिक लगाना है। अब देखिए यहां पर मैंने एक लॉजिक क्या बताया आपको कि हैव के साथ यहां पर थर्ड फॉर्म चाहिए तो मैंने फोर्स लगा दिया, और यहां पर आपको टू के साथ फर्स्ट फॉर्म चाहिए तो यहां पर आपने डिफर लगा दिया। और डिफर का क्या मतलब है? डिफर का मतलब है पोस्टपोन कर देना, उसको रोक देना, थोड़ी देर के लिए होल्ड पर रखना उसको। तो इसलिए यहां पर ये वाला ऑप्शन दोनों ही फिलअप्स में सही होगा और यही इसका आंसर होगा। तो इस तरीके से पहले आपको एलिमिनेट करना है, पहले आपको ये देखना है कि किस वर्ड के साथ कौन सा वर्ड ग्रामेटिकली और लॉजिकली जाएगा, उसके बाद आपको एलिमिनेट करना है और उसके बाद आपको सही आंसर तक पहुंचना है। और आपको इसमें डेफिनेटली बगल वाले जो वर्ड हैं, जो फिलर है उसका लेफ्ट साइड वाला वर्ड और राइट साइड वाला वर्ड, वो भी आपको देखना है और उसके अकॉर्डिंग आपको लॉजिक लगाना है। जैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया इस वाले फिलर में कि टू के बाद फर्स्ट फॉर्म आएगी, और ये फर्स्ट फिलर में मैंने आपको बताया कि हैव के साथ या थर्ड फॉर्म आएगी। तो इस तरीके से लॉजिक लगाना है, उसके बाद एलिमिनेट करना है इनअप्रोप्रिएट ऑप्शंस को और इस तरह से राइट ऑप्शन तक आपको पहुंचना है। तो Banking एग्जाम में ये नॉर्मली पांच आते हैं, कभी कभी दस भी आ सकते हैं ये, और दस में से आप आठ भी करते हैं तो आपका काम बहुत आसान हो जाएगा और इनको करना कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है।
अब जैसे थर्ड देखिए, थर्ड में क्या दिया है कि प्रोग्रेसिव एजुकेटर्स आर, ठीक है। अब आप यहां पर देखिए, यहां पर जैसा कि मैंने आपको अभी बताया है कि ये जो फिलर है इसके इधर वाला वर्ड भी देखना है आपको और इधर वाला भी वर्ड देखना। अब यहां पर देखिए प्रपोजिशन क्या दिया है, विद दिया है, ठीक है। तो एक लॉजिक ये बन रहा है आपका कि विद के साथ कौन सा वर्ड जाएगा, ठीक है। आपको यहां पर वो वाला वर्ड भरना है जो विद के साथ जाएगा, ठीक है। एक लॉजिक तो ये बताया मैंने आपको, और एक लॉजिक यहां पर देखिए कि नॉट ओनली यहां पर लगा हुआ है, ठीक है। और नॉट ओनली के साथ क्या आता है, नॉट ओनली के साथ बट ऑल्सो आता है। तो बट केवल एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है और ये आंसर आपका निकल के आ गया। तो इस तरीके से इसको विद इन सेकेंड्स आप कर सकते हैं। इस तरह के आप लॉजिक लगाते हैं तो इन क्वेश्चंस को आप विद इन सेकेंड्स कर सकते हैं, चाहे आपको उसका मीनिंग पता हो या ना पता हो, उसके बावजूद भी आप इनको, इन क्वेश्चन को विद इन सेकेंड्स कर पाएंगे। अब देखिए विद के साथ कंसर्न वर्ड जाता है, विद के साथ कंसर्न के साथ हम विद लगाते हैं, ठीक है। एंक्शस के साथ हम अबाउट लगाते हैं, वरीड के साथ हम अबाउट लगाते हैं, लेकिन कंसर्न के साथ हम विद लगाते हैं। तो एक ये लॉजिक जा रहा है और एक लॉजिक मैंने नॉट ओनली और बट ऑल्सो का बताया आपको, ठीक है। तो इन दोनों लॉजिक्स को अप्लाई करते हुए आप आंसर तक पहुंच गए। सी इसका सही आंसर है। तो bank एग्जाम में जैसे IBPS PO में आपको 12 से 15 सेकंड में इंग्लिश के 30 क्वेश्चन करने हैं, यानी 25 से 30 सेकंड में आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करना है। और मेरी tricks आप अप्लाई करते हैं तो 10 सेकंड में, even lesser than that, 10 second से भी कम सेकंड में आप इन सभी क्वेश्चंस को, चाहे वो क्लोज टेस्ट हो, पैराजम्बल हो, इन सभी क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर पाएंगे। तो इस तरह के क्वेश्चंस मैं अपनी ऑनलाइन जो क्लासेस चला रहा हूँ, bankerspoint.org पे मेरी जो online classes चल रही है, वहाँ पर मैं इस तरह के 50-50, 60-60 क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा। और वहाँ पर क्लासेस चल रही हैं, काफ़ी स्टूडेंट 700 से 800 स्टूडेंट वहाँ जुड़ चुके हैं और डेली वहाँ रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं। तो उसमें आप रजिस्ट्रेशन करा लें और काफ़ी अच्छी मैं प्रैक्टिस वहाँ पर आपको करवाऊंगा एग्जाम ओरिएंटेड पैटर्न पर, जिससे आपकी सफलता सुनिश्चित हो सकेगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर देखिए ये ये क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आप क्या लगाएंगे, यहाँ पर देखिए आफ्टर लगा हुआ है, तो आफ्टर के बाद यहाँ पर आप आईएनजी फॉर्म लगाएंगे, क्योंकि आफ्टर एक प्रपोजिशन है, ठीक है। तो प्रपोजिशन के बाद यहाँ पर आप आईएनजी फॉर्म लगाएंगे इसमें। और इसमें देखिए इसमें क्या आएगा, इसमें अगर आप लॉजिक लगाएं तो हम यहाँ पर स्कूल असाइनमेंट की बात कर रहे हैं, और स्कूल असाइनमेंट को, स्कूल असाइनमेंट अब देखिए यहाँ पर टू बी लगा हुआ है, ठीक है। तो टू बी के बाद ग्रामेटिकली स्पीकिंग यहाँ पर आप वी थ्री लगाएंगे, ठीक है। टू बी के बाद हमेशा वी थ्री आता है, तो ऑल इसमें नहीं आएगा, ठीक है, रिव्यू इसमें नहीं आएगा। ये दो ऑप्शन आपने निकाल दिए यहाँ से। अब यदि आप कॉमन सेंस अप्लाई करें तो असाइनमेंट जो होता है उसको हम हमेशा कंप्लीट करते हैं, उसको हम हमेशा डू नहीं करते। मतलब डू उतना अप्रोप्रिएट वर्ड नहीं है जितना कि कंप्लीटेड है, क्योंकि असाइनमेंट को हमेशा कंप्लीट किया जाता है और ये थर्ड फॉर्म भी है, ठीक है। तो इस, इस तरीके से मैंने ये एक फिलअप का लॉजिक लगाया और ये आंसर सामने आपके निकल के आ गया। और आफ्टर के साथ यहाँ पर चूंकि आपको आईएनजी फॉर्म चाहिए तो इसमें आईएनजी फॉर्म भी है, ठीक है। और स्कूल में आप अपना टाइम स्पेंड करते हैं, वहां पर अपना टाइम आप पुट नहीं करते या स्टे नहीं करते, तो उस हिसाब से भी यहाँ पर आपका सीक्वेंस बन रहा है।
तो इस हिसाब से आपका ये इसमें जो क्वेश्चन नंबर फोर है इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सी। तो इस तरीके से आपको इन tricks को अप्लाई करना है और ये tricks मैं आपको सभी सेक्शंस की डिटेल में बताता रहता हूँ, यूट्यूब चैनल पर भी बताता रहता हूँ मैं आपको, और online classes में तो बहुत ही डिटेल में मैं सारी tricks बताऊंगा जिसके थ्रू आपके लिए इंग्लिश सेक्शन जो है उसका डर बिल्कुल निकल जाएगा और आसानी से आप प्री और मेंस IBPS PO को आप क्वालिफाई कर पाएंगे। अब आप देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, ठीक है, इसमें एक by the fill up of the century it was apparent to all that the long glorious reign of the queen was to a close. अब टू अ क्लोज इसमें आखिरी का वर्ड है, ठीक है, तो to a close, to a close इसके साथ कौन सा वर्ड जा सकता है? देखिए इसके साथ दो वर्ड ये जा सकते हैं, कमिंग टू ए क्लोज मतलब उसका, उसका खत्म होना, किसी चीज का, किसी चीज का आखिरी समय आ जाना या उसका खत्म होना, कमिंग टू ए क्लोज या coming to a, coming to a drawing, drawing, drawing to a close और कमिंग टू ए क्लोज, ठीक है, ठीक है। तो इन दोनों में से आपका से एक, एक, एक आंसर हो सकता है, क्योंकि ये इन दोनों में से एक आपका टू ए क्लोज के साथ जुड़ सकता है, कमिंग टू ए क्लोज और ड्राइंग टू ए क्लोज, ठीक है। एक तो ये सेंस निकाल दिया, बाकी सारे इनअप्रोप्रिएट हैं तो बाकी सारे नहीं आएंगे इसमें। अब आप इन दोनों में से कौन सा आंसर सही होगा ये आपको यहां से मिल जाएगा। देखिए सेंचुरी वर्ड दिया हुआ है इसमें, और सेंचुरी जब खत्म होती है, जैसे सौ साल के बाद एक सौ एक साल आता है, या मिलेनियम जब खत्म होता है, तो उसके लिए हम टर्न वर्ड का यूज करते हैं, टर्न ऑफ द सेंचुरी या टर्न ऑफ द मिलेनियम, ठीक है। तो इन दोनों में से पहले तो मैंने पांच में से केवल दो निकाले, एलिमिनेट कर दिया बाकी को, फिर दो में से एक मैंने कैसे निकाला ये आप देखिए। तो यहां पर ये टर्न वर्ड सही होगा और डी आपका जो आंसर होगा वो आपका सही होगा। तो इस तरीके से इनको आपको निकालना है। By the turn of the century it was apparent to all that the long glorious reign of the queen was drawing to a close. मतलब जब सेंचुरी खत्म हो रही थी तो उस समय तक ये क्लियर हो चुका था कि जो, जो क्वीन के जो लॉन्ग ग्लोरियस करियर था या लॉन्ग ग्लोरियस रेंज था वो समाप्ति की ओर जाने वाला था या समाप्ति की ओर जा रहा था। तो ये इसका मतलब है। और ये क्वेश्चन नंबर लास्ट है, सिक्स क्वेश्चन है, इसमें एक फ्रेजल वर्ब का यूज हुआ है रोल्ड अराउंड, ठीक है। तो रोल्ड अराउंड का क्या मतलब है? रोल्ड अराउंड का मतलब है होना या आना। और एक इसमें फ्रेजल वर्ब और आया है लाफ अवे, ठीक है। तो इनका मैंने एक्सप्लेन किया है नीचे, इनको आप पढ़ सकते हैं, इसको वीडियो को पॉज करके आप यहां पर आप देखें। As the weekend finally rolled around, मतलब जैसे जैसे वीकेंड पास आता गया और जैसे ही वीकेंड पास आया, सैटरडे संडे जब आया, the city folk were only happy to settle down and laugh their cares. देखिए लाफ अवे, लाफ अवे का मतलब है कि हंस के अपनी चिंता फिक्र को भगा देना या हटा देना वहां से। तो लाफ के बाद यहां पर अवे वर्ड सही होगा और अवे केवल सेकंड ऑप्शन में दिया है, तो इसलिए इसका आंसर जो निकल के आएगा, आएगा आपका वो होगा बी।
ठीक है, लाफ अवे का मतलब होता है अपनी चिंता फिक्र को उड़ा देना या भगा देना, तो उसको हम बोलते हैं लाफ अवे। और वहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है उसमें टू ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। तो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, इन tricks को आप अप्लाई करते हैं तो डेफिनेटली बहुत आसानी से आप किसी भी Banking एग्जाम को आप निकाल सकते हैं। और ये है मेरा टारगेट बैच का, मैं इसमें बता रहा हूँ आपको, ये IBPS PO के लिए इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, clerk के लिए, RRB के लिए, SBI clerk के लिए, इन सभी के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। और मेरा जो इंग्लिश का कोर्स है, इसका जो प्राइस है वो केवल उन्नीस सौ पचास रुपये है। चार महीने तक इसमें मैं पढ़ाऊँगा आपको, प्री मेंस और इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी मैं आपको करवाऊंगा इसमें। और ये जो साइट नीचे दी है W W W dot bankerspoint dot O R G, यहाँ पर जाके आप रजिस्ट्रेशन इसका कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन अभी हमने तीस तारीख तक एक्सटेंड कर दिए हैं स्टूडेंट्स की डिमांड पर, तो इसको आप कर सकते हैं, इसको आप ज़रूर ज्वाइन करें। बहुत ही कम इसका फ़ीस है, बहुत ही कम इसकी प्राइस है और डेफिनेटली इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा और सिलेक्शन के आप एकदम नज़दीक पहुंच जाएंगे। ठीक है, ये मेरा नंबर भी दिया है, मुझसे आप बात कर सकते हैं कभी भी, और इस पर रजिस्ट्रेशन करा लें। और जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन कराएंगे आपकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी और डेफिनेटली उसके बाद ना तो आपको कोई कोचिंग की ज़रूरत है, कोई बुक की ज़रूरत है, ना ही किसी मैगजीन की ज़रूरत है और ना ही आपको इधर उधर भटकने की ज़रूरत है। आपको पूरा टारगेटेड मटेरियल मिलेगा, अच्छा कंटेंट मिलेगा, हाई क्वालिटी कंटेंट मिलेगा आपको। आपको tricks बताई जाएंगी सारी, पूरा grammar का सेक्शन आपका कराया जाएगा, vocabulary का सेक्शन आपका कराया जाएगा, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, एग्जाम पैटर्न के नए जो पैटर्न के क्वेश्चंस हैं वो सारे कराए जाएंगे आपको, और पूरा इंटरव्यू तक आपकी पूरी तैयारी इसमें इतनी कम प्राइस में आपको कराई जाएगी। तो एक बेहतरीन ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए हो सकती है। यदि आप इसको ज्वाइन करते हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है, इसको आप ज्वाइन करें और अपनी सफलता आप सुनिश्चित करें। ऐसा मैं आपसे अप्रिशिएट करूंगा यदि आप इसको ज्वाइन करते हैं और अपनी हार्ड वर्क करते हैं तो। और यहाँ पर ये English Advantage ग्रुप है फेसबुक का, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं और यहाँ से आप टेस्ट सीरीज़ ले सकते हैं, test dot English advantage dot in, यहाँ से आप टेस्ट सीरीज़ भी ले सकते हैं। ठीक है, so thank you very much for watching this video and I wish you all the best for your bright future. Thank you.